अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे Amazon प्रेप सर्विसेज की और इस वीडियो के अंदर हम चार चीज़ों को डिस्कस करेंगे, जिसमें सबसे पहले जो है वो Prep Service Center की हम बात करेंगे कि Prep Service Center जो है वो हमें कौन कौन सी फैसिलिटीज़ देता है। एंड नंबर टू जब हम बात करेंगे कि हमें कौन सा Prep Service Center चूज़ करना चाहिए। एंड नंबर थ्री हम बात करेंगे फ्री सेल्स टैक्स हम कैसे ले सकते हैं। नंबर फोर पे मैं कुछ वेबसाइट्स के आपको लिंक दूंगा जो प्रेप सर्विसेज देते हैं। ओके, तो सबसे पहले हम बात करते हैं what do Amazon prep service provide us. So Amazon जो प्रेप सर्विस है वो हमें क्या क्या चीज़ें देता है। जब हमने कोई भी प्रोडक्ट जो रिटेलर से ख़रीद लेनी है, उसके बाद हमने उसको क्या करना है, किसी भी Prep सर्विस वाले को भेजना है। तो प्रेप सर्विस वाला उस प्रोडक्ट को सबसे पहले रिसीव करता है, उसके बाद उसकी इंस्पेक्शन करता है और सेकंड जो है वो उसके ऊपर लेबल लगाता है। ये लेबल कौन से होते हैं, जो हम शिपिंग प्लान बना के एक प्रेप सर्विस वाले को देते हैं, वो उसके ऊपर उसको पेस्ट कर देता है। और थर्ड क्या करता है, वो हमें शिपिंग सर्विसेज देता है। जो भी प्रोडक्ट जिसके ऊपर उसने लेबल लगा दिया उसको वो Amazon के वेयर हाउस में शिप कर देता है। तो मोस्टली अगर हम ऑनलाइन Arbitrage का काम कर रहे हैं तो उसके लिए हमें ये तीन सर्विसेज चाहिए। तो हम ऑनलाइन Arbitrage के लिए हम ये तीन सर्विसेज ही यूज़ करते हैं। इसके अलावा जो है वो Prep Service Center वाले जो है वो हमें वार्निंग लेबल्स भी प्रोवाइड करते हैं। वो उसके लिए ये होता है कि अगर कोई प्रोडक्ट है, उसके जो फ्रेजाइल प्रोडक्ट है, ग्लास मटेरियल है, हैवी वेट प्रोडक्ट है, तो उसके लेबल्स जो है उसके ऊपर इन एडिशन लगा दिए जाते हैं, ताकि जब उसकी Amazon के वेयर हाउस के अंदर हैंडलिंग की जाती है तो वो जब उसके अंदर कोई इशू ना बने, कोई ब्रेकेज ना हो जाए प्रोडक्ट की। इसके अलावा जो है वो Prep Center जो है वो वेयर हाउस स्टोरेज की सर्विसेज भी प्रोवाइड करता है। इसके अलावा प्रोडक्ट की असेंबलिंग भी करता है। प्रोडक्ट की असेंबलिंग में ये आ जाता है कि let's say कि अगर Amazon के ऊपर प्रोडक्ट जो है वो पैक ऑफ थ्री में सेल हो रहा है और हमने रिटेलर से जो बाइंग की है वहाँ पर वो प्रोडक्ट जो है वो पैक ऑफ वन में अवेलेबल है, तो प्रेप सर्विस वाला क्या करता है, उसको पैक ऑफ थ्री जो है वो बना देता है, तो उसको हम प्रोडक्ट असेंबली बोलते हैं। इसके अलावा जो है प्रोडक्ट की बबलिंग करनी है, उसकी बबल रैपिंग करनी है, इसके अलावा श्रिंक रैपिंग अगर आपने करवानी है या प्रोडक्ट की रीपैकिंग करवानी है, तो ये सारी की सारी जो सर्विसेज हैं ये एक Prep Service Center जो है वो प्रोवाइड करता है। ओके, नेक्स्ट जो चीज़ है वो Prep Service Center जो है वो उसमें तीन फीचर्स होने चाहिए कि उसकी location of prep service centre की कहाँ पर है और क्या वो टैक्स फ्री है और क्या वो जो है उसका प्रेप टाइम कितना है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं location of prep service centre की। Location of prep service centre जो है वो it should be near to the Amazon warehouse. उससे क्या होगा कि जो शिपिंग टाइम होगा वो आपका कम हो जाएगा। जब आपकी प्रोडक्ट जो होगी उसके ऊपर लेबल लग जाएगा, वो रेडी हो जाएगी फॉर शिपिंग के लिए। तो अगर तो वो Prep Center जो है वो Amazon के वेयर हाउस के नियरेस्ट होगा तो उस वजह से आपका शिपिंग टाइम कम से कम लगेगा, तो इससे जो है वो आपका जो है वो प्रेप टाइम भी कम हो जाएगा। उसके बाद जो है वो इसका एक और फ़ायदा में ये है कि इससे क्या होता है, जो शिपिंग चार्जेस होते हैं वो भी कम हो जाते हैं। तो अगर आपने जो है वो Prep Center जो है वो उसको सर्च करना है तो आपने ये चीज़ मस्ट कंसिडर करनी है कि Prep Center जो है वो आपका Amazon के वेयर हाउस के नियरेस्ट हो तो वो ज़्यादा बेस्ट है। उससे जो है वो आपका शिपिंग टाइम भी कम होगा और आपके शिपिंग चार्जेस जो होंगे वो भी कम से कम पड़ेंगे।
सेकंड जो है वो सेकंड नंबर पे आता है tax free prep center. Tax free prep center जो है वो इसके हमें क्या फ़ायदे हैं? इससे हमें ये होता है कि जो टैक्स हमने एक रिटेलर को देना होता है, जिस वजह से हमारा जो प्रॉफिट है वो कम हो सकता है, तो उससे जो है वो आ, हम बच सकते हैं, जिस वजह से हमारी प्रॉफिटेबिलिटी जो है वो ज़्यादा हो सकती है। सो let's say कि फॉर एग्जांपल आपने एक प्रोडक्ट जो है वो बाइंग की है, एक ए एस I number है, वो आपने वॉलमार्ट से जो है वो उसकी प्रोडक्ट्स बाइंग की है और वो आपने वन थाउजेंड डॉलर में बाइंग की है। तो अगर फॉर एग्जांपल उसके ऊपर टेन परसेंट जो है वो सेल्स टैक्स होगा आ, तो, तो फिर उसके वजह से जो है वो इलेवन हंड्रेड जो है वो डॉलर की आप बाइंग करेंगे, जिस वजह से आपका प्रॉफिट जो होगा वो कम हो जाएगा या नेगेटिव प्रॉफिट भी हो सकता है। तो इसका बेस्ट सोल्यूशन ये है कि आपने जो भी Prep Service Center जो है वो चूज़ करना है वो टैक्स फ्री होना चाहिए। अब टैक्स फ्री जो होगा वो कुछ टैक्स फ्री स्टेट्स हैं वहाँ पर जो है वो Prep Service Center जो होंगे उनको आप चूज़ कर सकते हैं, जैसे जो है वो अलास्का, डेलावेयर है, मोंटाना है, इसके अलावा ओरेगॉन है, न्यू हैम्पशायर है, ये वाली स्टेट्स हैं जहाँ पर जो वो सेल्स टैक्स फ्री है। और ये वाली स्टेट्स के अंदर जितने भी Prep Service Center होंगे वो आपको सेल्स टैक्स फ्री जो है वो सर्विसेज प्रोवाइड करेंगे। तो अगर फॉर एग्जांपल आपको किसी इस तरह की स्टेट्स के अंदर जो है वो Prep Service Center नहीं मिल रहा कि जो कि tax sales tax free states हैं, तो फिर आप दूसरी ऑप्शन ये होती है कि आप क्या करते हैं कि आप टैक्स एग्जाम्पशन के लिए जो भी रिटेलर होता है जिससे आपने बाइंग करनी होती है उसको आप जो है वो रीसेलर सर्टिफिकेट जो है वो सबमिट करवाते हैं। लेकिन इस चीज़ को रिटेलर एक्नॉलेज नहीं करता कि आप उसको रीसेलर सर्टिफिकेट प्रोवाइड करते हैं। रीसेलर सर्टिफिकेट प्रोवाइड करने का मतलब यही है कि आप उसको डायरेक्टली कह रहे हैं कि मैं जो आपकी प्रोडक्ट है उसको रीसेल करूँगा, जिसको वो अलाउ नहीं करता। तो इस वजह से वो आपको कभी भी इस चीज़ को अलाउ नहीं करेगा। सो बेटर is कि आप जो है वो इस चीज़ से जो है वो बचने का यही सोल्यूशन है कि आप वो वाला Prep Service Center चूज़ करें जो कि टैक्स फ्री होना चाहिए। ओके, सेकंड ऑप्शन ये है कि आपने जो भी Prep Service Center चूज़ किया हुआ है आप उससे शिपिंग सर्विसेज भी ले सकते हैं। सो, अगर तो वो शिपिंग सर्विसेज भी दे रहा है तो उससे ये होगा कि आपका जो प्रेप टाइम होगा जिसकी वजह से आपकी प्रोडक्ट जो है वो डिले हो सकती है Amazon के वेयर हाउस में जाने से, तो आप जो है वो उसको टाइमली जो है वो शिप करवा सकते हैं। अच्छा, इसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर आप फॉर एग्जांपल लेबल भी नहीं जनरेट करना चाह रहे हैं Amazon के प्रोडक्ट के लिए और आप शिपिंग भी, शिपिंग के लिए भी जो है वो आप जान छुड़ाना चाह रहे हैं, तो इसके लिए बेस्ट ये है कि जो भी आपका प्रेप सर्विस प्रोवाइडर है उसको आप अपने अकाउंट की चाइल्ड एक्सेस दे दें। तो उससे क्या होगा कि आपने जो भी प्रोडक्ट बाइंग की है रिटेलर से, आप जस्ट उसका ए एस आई नंबर उसको प्रोवाइड करेंगे Amazon का, तो वो खुद ही शिपिंग प्लान क्रिएट कर लेगा और शिपिंग प्लान के साथ लेबल भी जो है वो खुद ही जनरेट करेगा और उस लेबल के जो है वो लेबलिंग के बाद जो है वो उसको खुद ही शिप कर देगा Amazon वेयर हाउस में। ओके, जो थर्ड चीज़ है वो है प्रेप टाइम। प्रेप टाइम जो है वो बहुत मैटर करता है जब आपने किसी भी प्रेप सर्विसेज वाले को चूज़ करना है। How long will it take to complete your shipment to Amazon. Amazon के वेयर हाउस तक पहुंचाने के लिए जितना भी एक Prep Service Center जो है वो टाइम लेगा उसको हम बेसिकली प्रेप टाइम कहते हैं। मोस्टली प्रेप टाइम जो होता है वो 24 से 48 आवर्स का जो भी कोई भी प्रेप सर्विस प्रोवाइडर है वो लेता है। इसके लिए उसने क्या करना होता है, प्रोडक्ट को रिसीव करना होता है, उसके ऊपर लेबल लगाना होता है और उसको शिप करना होता है। तो इसके लिए बेस्ट ये है कि आप उस प्रेप सर्विसेज प्रोवाइडर को लें जिसका शिपिंग जो प्रेप टाइम है वो कम से कम हो।
अच्छा, इसके साथ मैं अब आपको जो है वो कुछ वेबसाइट्स प्रोवाइड करता हूँ जिसके ऊपर जो है वो कुछ प्रेप सर्विसेज सेंटर जो है वो उनके लिंक्स मौजूद हैं। ओके, तो जो पहली वेबसाइट है that is Selleressential.com। Selleressential.com के ऊपर आना है तो यहाँ पर जो है वो third party Amazon prep service provider की एक पूरी लिस्ट मिल जाती है आपको। यहाँ पर आप देखें तो यहाँ पर प्रेप कंपनी के नेम लिखे हुए हैं और इसके अलावा उनकी लोकेशन किस स्टेट के अंदर वो हैं, इसके अलावा उनका प्रेप टाइम लिखा हुआ है, कितनी देर में वो आपकी प्रोडक्ट जो है वो रेडी कर देते हैं, इसके अलावा वो टैक्स फ्री है या नहीं है, उसके अलावा ये सर्विसेज किसके लिए दे रहे हैं। अगर हम ऑनलाइन Arbitrage के लिए दे रहे हैं तो हमने ये चेक करना है कि ऑनलाइन Arbitrage का यहाँ पर टिक लगा हुआ है, that's mean कि वो ऑनलाइन Arbitrage की सर्विसेज दे रहे हैं। इसके अलावा जो है वो होल सेल की सर्विसेज हैं या इसके अलावा जो है वो इम्पोर्ट्स जो प्रोडक्ट्स होती हैं जो हम चाइना से जो है वो प्रोडक्ट USA के अंदर इंपोर्ट करते हैं और फिर वहाँ पर उसको आगे Amazon के वेयर हाउस में बेचते हैं, उन प्रोडक्ट्स के लिए भी है। इसके अलावा जो है वो रिटेल Arbitrage के लिए, हजमत प्रोडक्ट्स के लिए और इसके अलावा यूज्ड बुक्स के लिए भी जो है वो सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। तो यहाँ पर देखें जो सेकंड नंबर के ऊपर है पैसिफिक Prep Service Center, ये वाला जो है वो ओरेगॉन के अंदर है। ओरेगॉन जो है वो एक टैक्स एग्जाम्पशन जो है वो स्टेट है, Sales Tax वहाँ पर फ्री है और इसको अगर आपने चूज़ करना है तो आप इसको कर सकते हैं। इसका प्रेप टाइम जो है वो 24 से 48 आवर्स का है और ये जो वो ऑनलाइन Arbitrage की सर्विसेज भी देते हैं। मोस्टली ऑनलाइन ऑनलाइन Arbitrage की सर्विसेज में ये होता है कि जब हम स्टार्ट करते हैं किसी भी ऑनलाइन Arbitrage Business को तो उसके लिए हम स्टार्टिंग में जो है वो कम क्वांटिटी को लेके आ रहे होते हैं, तो वो एक रिलेक्टेंट जो है वो फील करते हैं। जो भी प्रेप सर्विस वाले होते हैं वो कहते हैं कि आप बहुत कम क्वांटिटी लेके आ रहे हैं, तो लेकिन आपने जब उनसे फर्स्ट टाइम कॉन्टैक्ट करना है तो आप उनको बताएं कि हमने ग्रेजुअली अपने बिजनेस को इंक्रीज़ करना है ताकि जो वो उनका एक ट्रस्ट आपके ऊपर जनरेट हो और आपका भी उनके ऊपर ट्रस्ट जनरेट हो, तो आपके एक विन विन स्ट्रेटेजी की तरफ जाएँ। इससे ये भी होता है कि वो आपके जो चार्जेस होते हैं वो भी कम से कम जो वो पर आइटम की सर्विस चार्जेस कर देते हैं और वो इस चीज़ को भी नहीं बॉदर करते कि आप जो है वो कम क्वांटिटी जो है वो उनके साथ शेयर कर रहे हैं। तो इस वेबसाइट्स के ऊपर there are tons of prep companies हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत सारे प्रेप सर्विसेज वाले अवेलेबल हैं। और इसके बाद एक और वेबसाइट है, इस वेबसाइट का नाम है Supplyia.com। Supplyia.com के ऊपर 150 प्लस जो है वो प्रेप सर्विस प्रोवाइडर के कंपनीज जो है वो यहाँ पर अवेलेबल हैं। जैसे यहाँ पर आप देखें तो इनकी कंपनीज़ हैं, उनके लिंक यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो इनकी कंपनी का लिंक जो है वो ओपन हो जाएगा। उसके बाद ये किस लोकेशन में है, यहाँ पर भी उनका प्रेप टाइम आ रहा है। फिर उसके बाद जो है वो टैक्स फ्री है, होल सेल की, इंपोर्ट्स की, ऑनलाइन Arbitrage, रिटेल Arbitrage की कौन कौन सी सर्विसेज दे रहे हैं। तो अगर आप ऑनलाइन Arbitrage की ले रहे हैं तो आपने ये वाला कॉलम जो है वो इसको देख लेना है, ठीक है। और सेकेंडली आपने ये देखना है कि जो भी आपका प्रेप सर्विस वाला हो वो टैक्स फ्री होना ज़रूरी है। तो जैसे ओरेगॉन है, ठीक है, इसके अंदर जो है वो टैक्स फ्री है। So there are tons of prep companies जिसमें आप अपने बिजनेस के अकॉर्डिंग जो है वो उनको टच कर सकते हैं। तो यहाँ पर काफ़ी सारे जो है वो प्रेप सर्विस प्रोवाइडर्स हैं।
ओके, हमारे पास एक और कंपनी है जिसका नेम है Prep Center U S A dot com. अब जो Prep Center U S A dot com है ये एक सेपरेट, मैंने यहाँ पर जो पहली दो आपको लिंक्स भेजे थे उसके अंदर जो है वो डिफरेंट अदर वेबसाइट्स है जिसके अंदर काफ़ी सारे प्रेप सर्विसेज सेंटर थे, लेकिन ये वाला जो Prep Center U S A dot com है ये एक सेपरेट कंपनी है, इंडिविजुअल कंपनी है। तो ये भी जो है वो प्रेप सर्विसेज की जो वो सर्विसेज देती है, जिसके लिए जो है वो यहाँ पर आपको प्राइसिंग भी नज़र आ रही है। तो मोस्टली अगर हमने Online Arbitrage का जो है वो बिज़नेस कर रहे हैं तो उसके लिए जो मोस्टली जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि पॉइंट फाइव डॉलर से लेके वन पॉइंट फाइव डॉलर के बिटवीन जो है वो पर आइटम्स के लिए जो है या पर यूनिट के लिए वो चार्ज करते हैं, क्योंकि उसके लिए जस्ट आपने लेबल लगवाना होता है और उसके बाद जो वो शिपिंग करवानी होती है। शिपिंग के अलग से चार्जेस होते हैं, लेकिन लेबलिंग के मोस्टली जो है वो पॉइंट फाइव डॉलर वो ले रहे होते हैं। तो जब आपने किसी भी Prep Center वाले से कांटेक्ट करना है तो आप जो है वो एक तो उससे जो पर आइटम का रेट ले सकते हैं और उसको ये भी बता सकते हैं कि आप कितनी मिनिमम क्वांटिटी जो है वो उसको हैंडल करते हैं, ताकि ये ना हो कि जब आप स्टार्टिंग में उसको क्वांटिटी बताएं कि मैंने इतनी क्वांटिटी कम क्वांटिटी भेजनी है तो वो आपको डिनाई ना कर दे। तो इसके लिए बेटर is कि आप उससे कम से कम क्वांटिटी उसका पूरे का पूरा जो भी सर्विस प्रोवाइडर की डिटेल्स हैं वो आप उससे ले सकते हैं। ओके, हमारे पास एक और वेबसाइट है that is Sellerspaceship dot com. Sellerspaceship dot com के ऊपर उसने ten establish F B A prep services for online arbitrage business के लिए यहाँ पर दिए हुए हैं। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि डिफरेंट जो है वो यहाँ पर सर्विस प्रोवाइडर हैं जो प्रेप सर्विस प्रोवाइडर हैं। जैसे यहाँ पर है prime zero prep service provider, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं तो आ, तो इनकी लोकेशन जो है वो एन एच स्टेट में है, that is new Hampshire, और जहाँ पर सेल्स टैक्स जो है वो फ्री है। सो that's why यहाँ पर Sales Tax Free है। यहाँ पर इनका शिपिंग टाइम जो प्रेप टाइम है वो भी आ रहा है ट्वेंटी फोर आवर्स से ट्वेल्व डेज़ है। ये बेस्ड करता है उनकी प्राइसिंग के ऊपर। इसके अलावा जो पर आइटम जो है वो जो सर्विसेज वो ले रहे हैं, यहाँ पर उन्होंने सर्विसेज की प्राइसेस भी दी हुई हैं और ये सर्विसेज कौन कौन से बिजनेसेस के दे लिए हैं, और यहाँ पर नीचे उसने वेबसाइट्स भी दी है। तो इस तरह से जो है वो यहाँ पर डिफरेंट जो वो Prep Service Center है उनकी लिस्ट है यहाँ पर available. Okay, Thanx for watching this video. If you like this video, please thumbs up for us, and if you have any question, you can write in the, the comments.